Hello friends, today we will revise valuation chapter under GST. तो हम इस चैप्टर को फर्स्ट अपनी जो GST revision सीरीज थे उससे GST revision सीरीज थी उससे लिंक कर देते हैं कि ये चैप्टर हमारे कौन सी पोजीशन पर स्टैंड करता है। ठीक है, तो देखिए जो फर्स्ट रिवीजन लेक्चर था उसमें हमने एक एग्जांपल किया था और उसमें देखा था कि सेलर था राजस्थान का, बायर था राजस्थान का, उसने कार सोल्ड की थी फाइव लाख रुपीज़ में और हमें इस ट्रांजेक्शन चेक करना था कि क्या GST चार्ज होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो ये हमें चेक करना था। तो हमने देखा था कि कोई ट्रांजेक्शन GST में दायरे में फॉल करती है नहीं करती, उसके लिए first of all taxable supply का होना जरूरी है। और टैक्सेबल Supply के लिए क्या चाहिए कि गुड्स एंड सर्विसेज का होना जरूरी होता है और उस गुड्स सर्विसेज की Supply होनी चाहिए, वो Supply Intra-state या inter-state फॉर्म में हो सकती है और फिर वो Supply एग्जाम कैटेगरी की नहीं होनी चाहिए। तब हम कहते हैं कि वो Supply टैक्स Supply है और जब Supply टैक्स Supply हो जाती है तब उस पर GST तो चार्ज होगा। अब GST कौन सी वैल्यू पर चार्ज होगा, कौन सी रेट से चार्ज होगा, मतलब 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 हमारा जो चैप्टर है यहाँ पर स्टैंड करता है कि हमें आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी वैल्यू पर GST चार्ज होगा। यानी इस चैप्टर में हम यही पढ़ेंगे कि मतलब कि GST है वो कौन सी वैल्यू पे चार्ज होना चाहिए in relation to particular supply. ठीक है, तो देखिए वैल्यूएशन चैप्टर, तो वैल्यूएशन चैप्टर है उसमें जनरली क्या होता है कि मतलब मोस्ट ऑफ केसेज में जो मतलब ट्रांजैक्शन वैल्यू ही मतलब कि GST पर्पज से वैल्यू ली जाएगी। अब ट्रांजैक्शन वैल्यू का मतलब क्या होता है, ट्रांजैक्शन वैल्यू मतलब जिस वैल्यू पर ट्रांजैक्शन की जा रही है। ठीक है, कब अगर वो मतलब Supply अनरिलेटेड पर्सन के साथ हुई हो और प्राइस सोल कंसिडरेशन हो, तो अनरिलेटेड पर्सन का अनरिलेटेड पर्सन के साथ हुई हो और प्राइस सोल कंसिडरेशन हो, ये टू कंडीशन फुलफिल हो रही है, then we can say कि transaction value is equals to value for the purpose of GST. ठीक है, लेकिन अब आप कहोगे अगर Supply रिलेटेड अनरिलेटेड पर्सन साथ नहीं बल्कि रिलेटेड पर्सन साथ हो रही हो तो, या फिर मतलब प्राइस सोल कंसिडरेशन नहीं हो तो, तो मतलब कि इस केस में इस केस में मतलब कि रिलेटेड पर्सन के साथ या प्राइस सोल कंसिडरेशन नहीं हो या फिर कुछ नोटिफाइड Supply है, उनके केस में मतलब कि जो वैल्यूएशन रूल्स है जो चैप्टर फोर में दिए हुए हैं उनके अकॉर्डिंग हम वैल्यू आइडेंटिफाई करेंगे। लेकिन जो अपने जो सिलेबस है उसमें सिर्फ यही पार्ट है कि मतलब कि transaction value is considered as value for the purpose GST if two condition are satisfied. ठीक है, तो अब इस जो वैल्यू है जो सेक्शन 15 सबसेक्शन 1 है जो ट्रांजैक्शन वैल्यू, इसमें हम कुछ वैल्यू ऐड करेंगे और कुछ वैल्यू लेस करेंगे। ठीक है, जो हमें अकॉर्डिंग टू हमें क्वेश्चन दी हुई हो, तो क्या चीज़ ऐड होती है क्या चीज़ लेस होती है, फिर उसके बाद हम वैल्यू निकालेंगे जो फाइनली GST पर्पज से जिसके ऊपर GST चार्ज होगा। तो इसको हम देखते हैं। देखिए तो फर्स्ट जो मतलब कि जो वैल्यू ऐड होनी है जो section 15 subsection 2 clause A में दी हुई है, टैक्सेज, यानी all taxes are included for the purpose, uh, all taxes are included in transaction value for the purpose of the value of GST, ठीक है। तो मतलब कि all taxes means all types of taxes, लेकिन इसमें other than GST and GST compensation cess को छोड़ के, GST बोले तो सीजीएसटी, आईजीएसटी, आईजीएसटी और GST कंपनसेशन, इनको छोड़कर all types of taxes are included in transaction value. लेकिन याद रखना जो टीसीएस है वो इन, इनकम टैक्स एक्ट है वो GST के अलावा है, तो मतलब इसके ऊपर क्लेरिफिकेशन है कि टीसीएस है उसको हम टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स, ठीक है, तो मतलब इसको हम ट्रांजेक्शन वैल्यू में ऐड नहीं करके चलेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट टैक्सेस, सेकंड जो सेक्शन 15, सेक्शन 15 सब सेक्शन 2 और क्या बोलते हैं उसको क्लोज बी है, उसमें लिखा हुआ है कि जो भी payment made to third party को by recipient on behalf of the supply in relation to supply. तो देखो इसमें कितनी कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। पहले तो मतलब कि सप्लायर है कॉन्ट्रेक्चुअल लाइबिलिटी होनी चाहिए टू पेमेंट के लिए उस थर्ड पार्टी को। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल की मतलब देखिए आप एक एग्जाम्पल करते हैं, जैसे ये सप्लायर है और ये रिसिपिएंट है, सप्लायर है उसने रिसिपिएंट को एक कार सोल्ड की, ठीक है। अब कार ये सप्लायर था, इसको कार बनाने कुछ रॉ मटेरियल चाहिए थी, तो इसने क्या किया, ये थर्ड पार्टी है उससे रॉ मटेरियल हायर की। अब मतलब ये कॉन्ट्रेक्चुअल एग्रीमेंट में है कि इसके मतलब रॉ मटेरियल सीधी बात है, इसको मतलब कि इस थर्ड पार्टी को पेमेंट करना चाहिए, तो मतलब कि वो कॉन्ट्रेक्चुअल लायबिलिटी होनी चाहिए पेमेंट थर्ड पार्टी को। अब क्या एक payment in relation to supply, अब Supply रिलेशन में है क्योंकि मतलब कि कार मैन्युफैक्चरिंग की है तो मतलब कि मटेरियल तो इसमें लगी है, तो इस रिलेशन टू Supply मतलब इसने जो रिसिपिएंट को Supply की उसके रिलेशन में है। अब supply supplier does not include this amount in his bill में। अब मतलब कि क्या करता है कि जो रिसिपिएंट है, जो सप्लायर है, वो इस रिसिपिएंट को बोलता है कि मतलब फाइव लाख रुपीज़ में कार सोल्ड करता है, बोलता है कि थ्री लाख रुपीज़ तू मुझे दे दे और टू लाख रुपीज़ है वो तू मतलब कि सीधा डायरेक्ट जो मेरे जो क्या बोलते हैं, मेरे जो क्या बोलते हैं उसको क्रिएटर, तो मेरे जो क्रिएटर है मैंने जैसे रॉ मटेरियल बाई की उसको दे दे टू लाख रुपीज़, क्योंकि मतलब कि सप्लायर है इसको टू टू लाख रुपीज़ इसको देना था, तो डायरेक्टली जब इसको दे देता है और ये जो बिल बनाता है जो सप्लायर है वो सिर्फ थ्री लाख रुपीज़ का इसको बिल बनाता है, तो टू लाख रुपीज़ नहीं बनाता, तो टू लाख रुपीज़ मतलब डायरेक्टली इसको पे कर दिया था, तो इसलिए तो मतलब कि अपन जब GST लगाने की बात आएगी कि मतलब ये जो सप्लायर था और जब इसने कार सोल्ड की थी इसको सब रेसिपेंट को कि मतलब कि तो कौन सी वैल्यू लगाएगा, मतलब थ्री लाख रुपीज़ जब लगाएगा या फिर मतलब थ्री लाख रुपीज़ जो इसने इसको पे की है रेसिपेंट सप्लायर को plus two lakh rupees directly मतलब कि जो सप्लायर के जो बायर है उसको पे की, सप्लायर के जो क्रेडिटर है उसको डायरेक्टली पे की है, तो मतलब कि टू लाख रुपीज़ तो दोनों टू लाख रुपीज़ अपन क्या करेंगे इस थ्री लाख रुपीज़ में ऐड करके चलेंगे, ठीक है, तो मतलब कि ऐड करके चलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है इंसिडेंटल एक्सपेंसेस। इंसिडेंटल एक्सपेंसेस है उसको भी हम क्या करेंगे ऐड करके चलेंगे। इंसिडेंटल एक्सपेंस मतलब जो भी पैकेजिंग है, inspection certification charges, installation testing charges, ठीक है, ये लोडिंग चार्जेस है, डिजाइनिंग चार्जेस, ये जो भी इंसिडेंटल एक्सपेंसेस है अगर वो in relation to supply at the time और बिफोर द Supply goods होना चाहिए। याद रखना इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो भी incidental expenses in relation to supply होना चाहिए, जैसे लोडिंग है, अनलोडिंग है, पैकेजिंग की जा रही है, इंस्पेक्शन की जा रही है, इंस्टॉलेशन की जा रहा है, लेकिन कब तक है इन एट द टाइम और बिफोर डिलीवरी ऑफ गुड्स, याद रखना एट द टाइम of before delivery of goods होनी चाहिए, ठीक है। अब इसके ऊपर एक आउटवर्ड फ्री ट्रांजिट इंश्योरेंस के ऊपर मतलब कि एक इसको समझते हैं कि मतलब ये भी मतलब कि इंसिडेंटल एक्सपेंसेस होते हैं, लेकिन अगर ये आउटवर्ड फ्री ट्रांजिट इंश्योरेंस है, अगर ये एक्स फैक्ट्री बेसिस पर है, मतलब कि फैक्ट्री से बाहर निकलते अपना काम नहीं है, फिर मतलब फ्री तुम जानो तुम्हारा काम जाने, तो मतलब कि एक्स फैक्ट्री बेसिस पर है तो इसको ऐड नहीं करके चलेंगे, लेकिन अगर नॉट एक्स फैक्ट्री बेसिस है तो इसको ऐड करके चलेंगे और इसको हम कंपोजिट Supply भी कह के चलेंगे, क्योंकि कंपोजिट Supply मतलब क्या है कि टू और more supplies where one supply is principal supply and other supply is ancillary. तो मतलब कि यहाँ पर जो क्या बोलते हैं इसको, जो लोडिंग अनलोडिंग की जा रही है, फ्रीड दिया जा रहा है ट्रांजिट इंश्योरेंस से किसी Supply रिलेशन में, तो वो क्या है, कंपोजिट Supply है। और टैक्स कौन सी रेट से लगेगा आपको पता है, कंपोजिट Supply केस में टैक्स है service charge at the rate of principal supply, ठीक है। नेक्स्ट है इंटरेस्ट लेट फीस पेनल्टीज और डिले पेमेंट, ठीक है। तो ये भी हम क्या बोलते हैं ट्रांजिशन वैल्यू में ऐड करके चलेंगे, ठीक है। लेकिन इसमें कुछ मतलब कि जैसे हमने Time of Supply चैप्टर पढ़ा था कि इसके Time of Supply कौन सी ली जाएगी जब अपने को ये रिसीव होता है इंटरेस्ट लेट फीस पेमेंट, ठीक है। और टैक्स कौन सी रेट चार्ज किया जाएगा, इसको भी हम कंपोज Supply कह के चलेंगे। और टैक्स है वो at the rate of principal supply, मतलब कि जो ओरिजिनल Supply है, सॉरी कि जो इंटरेस्ट लेट फीस पेनल्टीज है, अगर मतलब कि वैसे तो सर्विस होती है, सर्विस कैटेगरी में आती है, लेकिन जो टैक्स रेट की चार्ज बात करते हैं तो जो ओरिजिनल Supply जिसके रिलेशन में मतलब कि interest late fees penalty charge की जा रही है उस रेट से टैक्स चार्ज होगा, ठीक है। लेकिन याद रखना कि जनरली मतलब इसको हम इंक्लूसिव टैक्सेबल टैक्सेस कंसिडर करके चलते हैं, ठीक है। जैसे कि एक रिसिपिएंट है, अगर उसने मतलब उससे अपन कुछ पेनल्टी ले रहे हैं तो अपन एज्यूम करके चलेंगे जो फाइव लाख रुपीज़ अगर मतलब उससे जैसे टेन थाउजेंड पेनल्टी ली है, हमने जैसे कार सोल्ड की थी फाइव लाख रुपीज़, उसको बोला था कि मतलब कि ड्यू डेट फिक्स कर दी, ड्यू डेट को पेमेंट कर देना, उसे ड्यू डेट को पेमेंट नहीं किया, उसने वन मंथ बाद पेमेंट किया, तो हमने उसे कुछ पेनल्टी चार्ज कर रहे हैं, कुछ इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हैं, तो अपन क्या करेंगे कि उसको जैसे उसे टेन थाउजेंड का मतलब अगर उसे इंटरेस्ट चार्ज किया तो टेन थाउजेंड हम इंक्लूसिव टैक्सेस मान चलेंगे, तो इसको हम विदाउट टैक्सेस है, विदाउट इंक्लूसिव टैक्स मतलब इंक्लूसिव GST मान चलेंगे और इसको विदाउट GST हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है सब्सिडी, तो सब्सिडीज है वो भी हम इंक्लूड कर चलेंगे, लेकिन यार ना सब्सिडी है किन सी दी गई है, अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट है, अगर उसके अलावा दी गई उसको ही इंक्लूड कर चलेंगे। और ये मतलब कि जो डायरेक्टली लिंक होनी चाहिए उस प्राइस से, ठीक है, कि मतलब कि हम रिलेट कर पा रहे हैं कि जो सब्सिडी है उस Supply के रिलेटेड दी हुई है। लेकिन यार रखना ब्लैंकेट सब्सिडी डोनेशन है वो मतलब कि वैल्यू में इंक्लूड नहीं होंगे। तो मतलब कि कौन कौन सी वैल्यू में मतलब कि क्या चीज़ें वैल्यू जो GST पर्पज से जो ट्रांजेक्शन वैल्यू में ऐड होगी चलेगी, taxes, all types of taxes include होंगे एक्सेप्ट GST. थर्ड पार्टी को जो पेमेंट किया गया है रिसिपिएंट के द्वारा on the behalf of supply in relation to supply, तो मतलब कि क्या होगा उसको ऐड कर चलेंगे। और नेक्स्ट इंसिडेंटल एक्सपेंसेस है in relation to supply at before या at a time of supply, उसको हम ऐड कर चलेंगे। और जो सब्सिडीज हैं in relation to supply other than central state government है उसको ऐड कर चलेंगे। और इंटरेस्ट लेट पेमेंट पेनल्टीज है वो भी ऐड कर चलेंगे। और सीधी सी बात है इन रिलेशन टू Supply उस Supply से रिलेशन में होना जरूरी है, अदरवाइज हम कैसे ऐड कर सकते हैं उस Supply से, ठीक है, उस Supply ट्रांसफर में। और नेक्स्ट है हम क्या चीज़ एक्सक्लूड करके चलेंगे, तो जो भी डिस्काउंट्स है उसको हम एक्सक्लूड करेंगे। डिस्काउंट अगर मतलब कि डिस्काउंट देखिए डिस्काउंट।
डिस्काउंट है अगर वो at a time of supply अपने डिस्काउंट पता है कि ठीक है, मतलब कि मैं जब Supply कर रहा हूँ तब मैं बोल रहा हूँ उसको फाइव परसेंट डिस्काउंट दिया जा रहा है, या फिर मतलब बिफोर Supply, ठीक है, एट अ टाइम बिफोर Supply है उससे पहले डिस्काउंट दिया जा रहा है, या फिर मतलब discount after the supply, after supply मतलब कि जैसे कि मैंने उसको कहा कि अगर आप अगर आप फाइव थाउजेंड क्वांटिटी अगर बाई कर लेते हो तब आपको मतलब कि दस परसेंट डिस्काउंट दिया जाएगा। तो मतलब कि यहाँ पर एक कंडीशन है कि मतलब अगर वो फाइव थाउजेंड क्वांटिटी बाई कर लेता है तब उसको दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, तब उस केस में क्या होगा, तो अगर at time before supply है, अगर वो Invoice में शो है, ठीक है, तो इसको एक्सक्लूड कर दो Supply से। लेकिन अगर आफ्टर द Supply मतलब अगर वो फाइव थाउजेंड क्वांटिटी बाई कर लेगा फिर मिलेगा, तो मतलब वो एग्रीमेंट होना चाहिए, ठीक है, आपके पास एक एग्रीमेंट होना चाहिए, ठीक है, ऐसा एग्रीमेंट है आपके पास, यस है मेरे पास, और उसको मैं लिंक कर पा रहा हूँ उस Invoice से, ठीक है, कि हाँ उसने मतलब फाइव थाउजेंड दी है तो हर Invoice में टेन परसेंट डिस्काउंट मिला, लिंक कर पा रहा हूँ, तो मतलब क्या करूँगा इस डिस्काउंट को भी मतलब मैं एक्सक्लूड कर चलूँगा, अदरवाइज मतलब मैं डिस्काउंट को एक्सक्लूड नहीं करूँगा। तो यहाँ पर अपना जो कंसेप्चुअल पार्ट है वो कंप्लीट हुआ। अब हम इसको एक एग्जाम्पल है उसे समझ लेते हैं, इससे हमें क्या होगी, बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। देखिए देखिए ICAI जो स्टडी मैट है उसमें जो वैल्यूएशन चैप्टर है उसमें जो ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन है वो कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो इसमें मतलब कि कोली लिमिटेड है वो मतलब कि सप्लायर है, ठीक है, उसने मतलब कि क्या करते हैं, उसने मतलब कि सॉरी अपने पास पहले भी क्वेश्चन दिए हुए हैं, टेंथ नंबर, नाइन्थ नंबर, हम नाइन्थ नंबर क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो जैसे मतलब कि नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन मतलब कि जो रेड पेपर लिमिटेड है वो मतलब उसने ठीक है जो सोल्व करा है, अपने को वैल्यू निकालनी, ठीक है। तो देखिए मतलब कि जो list price of taxable goods supply interstate है एक्सक्लूसिव टैक्सेस, ठीक है, एक्सक्लूसिव टैक्सेस है, लिस्ट प्राइस है, ठीक है। तो मतलब कि जो बेस प्राइस है, जो भी ट्रांजेक्शन वैल्यू जिस पे की जा रही है मशीन की, ठीक है, तो फिफ्टीन लाख रुपीज मतलब उसकी लिस्ट प्राइस है, ठीक है। अब अपने को क्या निकालनी है, उसमें क्या चीज़ें ऐड करनी, क्या चीज़ लेस करनी, ठीक है। तो मतलब कि subsidy receive from central government से सब्सिडी रिसीव हुई, तो अपने को पता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अलावा जो सब्सिडी रिसीव होती है वो ट्रांजेक्शन वैल्यू में ऐड कर चलते हैं, ठीक है। तो मतलब टू लाख टेन थाउजेंड वैसे भी ऐड नहीं होनी, ठीक है। और अगर सब्सिडी रिसीव फ्रॉम एनजीओ से other than central state government receive हुई है और किससे इन रिलेशन टू Supply है तो उसको हम ऐड कर लेंगे fifty thousand. Tax levy by municipal authority all tax taxes include होते हैं अदर देन GST, ठीक है। और पैकेजिंग चार्ज इंसिडेंटल एक्सपेंसेस है तो मतलब फिफ्टीन थाउजेंड में ऐड होंगे। और जो लेट फीस है, अब देखिए लेट फीस रिसीव हुई सिक्स थाउजेंड, अब मैंने बताया तो आपको लेट फीस है वो इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेज है, मतलब सिक्स थाउजेंड इंक्लूसिव टैक्सेस बोले तो मतलब सिक्स थाउजेंड में GST कंपोनेंट इंक्लूड है। तब हमें इसको क्या बोलते हैं उसको कि अगर मैं बोलूँ कि इसको विदाउट, अगर मैं बोलूँ कि प्री इंक्लूसिव टैक्सेस है तो मैं बोलूँ इसको GST अगर मतलब कि GST से पहले वैल्यू कितनी होनी चाहिए, तो देखिए कि सिक्स थाउजेंड अपने पास, सिक्स थाउजेंड अपने पास वैल्यू है इंक्लूड GST, तो मतलब कि इसमें एटीन परसेंट GST इंक्लूड है। और अपने पास क्या चाहिए कि प्री GST वैल्यू चाहिए, तो अपने पास फाइव जीरो एट फोर अपने पास प्री GST वैल्यू आ गई, ठीक है। तो मतलब कि फाइव जीरो एट फोर अपने पास प्री GST वैल्यू आ जाएगी। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए अपने पास देखते हैं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, मशीन के फिफ्टीन लाख रुपीज़ मतलब लिस्ट प्राइस है वो तो मतलब ठीक है उसकी बेस वैल्यू हो गई, सब्सिडी रिसीव नहीं इंक्लूड नहीं करेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट रिसीव हुई है, लेकिन अगर एनजीओ रिसीव हुई उसको इंक्लूड करके चलेंगे। ऐसी म्यूनिसिपल अथॉरिटी के टैक्सेस है वो इंक्लूड करके चलेंगे, पैकेजिंग चार्ज इंसिडेंटल एक्सपेंसेस इंक्लूड होकर चलेंगे, लेकिन जो लेट फीस है उसको हम फाइव जीरो एट फाइव मतलब इसको pre GST six thousand into सौ इंटू सौ डिवाइड बाई वन वन एट, ठीक है। तो मतलब इसको हम जो मतलब प्री GST वैल्यू कैलकुलेट कर ली तो अपने पास क्या आएगी fifteen lakh ninety thousand zero eight five अपने पास वैल्यू आएगी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें जो मशीनरी की जो प्राइस है जो मतलब exclude taxes and other charges mention serial number two and three, तो टू एंड थ्री इनको एक्सक्लूड करके मतलब अपने पास नहीं है, ठीक है, कि exclude taxes and other charges mention in serial number two and three, ठीक है, जो भी चार्जेज है। तो मतलब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड अपने पास मतलब मशीन की प्राइस है। अब थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन चार्जेज है, अब थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन चार्जेज है, अभी बताया था मैंने मतलब कि आ, मतलब कि जो भी पेमेंट है रिसिपिएंट ने पे किया है किसी थर्ड पार्टी को on the behalf of supplier in relation in relation to supply for which supplier is liable to pay, then हम we include such value in the transaction value, ठीक है। तो फाइव थाउजेंड इंक्लूड होगा। ऐसे फ्रीट चार्जेस है, आपको पता है इंसिडेंटल एक्सपेंसेस है, अगर फ्रीट चार्जेस है अगर वो मतलब कि एक्स फैक्ट्री बेसिस पर नहीं है, अगर मतलब कि we have not given any any information regarding कि वेदर की मतलब freight charges relation to ex factory basis और not, then we assume that कि मतलब फ्रीट चार्जेस हैं वो एक्स फैक्ट्री बेसिस पर क्या बोलते हैं उसको नहीं है, ठीक है, कि अगर एक्स फैक्ट्री बेसिस पर होंगे तो हमें स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन देगा, अदरवाइज हम एक्स फैक्ट्री बेसिस पर नहीं माने चलेंगे। तो टू थाउजेंड भी हम ऐड करके चलेंगे, ठीक है। और इसमें लिखा हुआ कि flow has agree to deliver the goods, अब खुद ही बोल रहा है मतलब कि अगर एग्री हो जाता है मतलब Supply, ठीक है मैं तेरे घर तक पहुंचाऊंगा, तो मतलब इसको हम ऐड करके चलेंगे, ठीक है। और जो भी subsidy receive from state governments on the sale of machine under skill development programmes, ठीक है, तो स्टेट गवर्नमेंट से मिल रही तो वैसे मतलब कि इसको क्या मतलब subsidy is directly link to the price. अब देखिए तो फाइव थाउजेंड सब्सिडी है, देखिए सब्सिडी का वैसे भी मतलब इस इफेक्ट नहीं दिया हुआ, मतलब इस वैल्यू की टू और थ्री का इफेक्ट दिया हुआ था, तो सब्सिडी का अपना कोई ट्रीटमेंट करना नहीं, ठीक है। अगर इफेक्ट दिया होता जैसे मतलब अगर ये सब्सिडी, आपको पता सब्सिडी क्यों मिलती है, सब्सिडी इसलिए मिलती है, अब सब्सिडी है, अब देखिए सब्सिडी क्यों दी जाती है कि मतलब कोई गुड्स उसकी प्राइस कम हो जाए कि ठीक है, उसको मतलब कि उसको हेल्प करने के लिए सब्सिडी दी जाती है, ठीक है। अब जैसे मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट, अब देखो सब्सिडी दी जाती है तो मतलब इसमें लिखा हुआ है कि मतलब कि टू एंड थ्री का इफेक्ट है सिर्फ इसमें, मतलब सब्सिडी का अगर इफेक्ट होता तब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में हम क्या करते हैं कि सब्सिडी फाइव थाउजेंड लेस कर देते हैं और फिर ट्वेंटी थाउजेंड में हम कस्टमर को सेल करते हैं। अगर ऐसा रहता है कि सब्सिडी का इफेक्ट अगर दिया हुआ होता अगर क्वेश्चन में, तब हम फाइव थाउजेंड को वापस ऐड करते हैं, सॉरी हम सब्सिडी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट दी द्वारा दी जा रही है तब हम, सॉरी मैं कंफ्यूज हो गया, देखिए कि मतलब कि 25,000 है, इसमें exclude taxes and other charges mention at serial number 2 and 4, सिर्फ एक्सक्लूड, सिर्फ यही एक्सक्लूड करके मशीनी प्राइस, मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो सब्सिडी दी जा रही है उसका इसमें इफेक्ट है, मतलब 5,000 ऑलरेडी लेस की हुई है, ठीक है। तो 5,000 ऑलरेडी लेस की हुई तो अपने को इसका इफेक्ट कुछ नहीं करना। लेकिन अगर इसका इफेक्ट नहीं दिया होता, अगर इसका इफेक्ट अगर दे, अगर इसका इफेक्ट अगर नहीं दिया हुआ होता तब हम क्या करते हैं कि 5000 है इसको हम उस वैल्यू से लेस करते हैं, ठीक है। और हमें क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ हो कि इसका इफेक्ट दिया हुआ है या नहीं, तो हम ऑलवेज अज्यूम करेंगे कि इसका इफेक्ट दिया हुआ है प्राइस में, मतलब कि हमने जो 25,000 की जो लिस्ट प्राइस थी उसमें हमने ऑलरेडी मतलब कि जो मशीन की प्राइस है वो सब्सिडी को कंसिडर करके ही डिसाइड की है कि हमें गवर्नमेंट से 5,000 सब्सिडी मिलनी है और हम इसको जैसे मतलब इसकी जैसे ओरिजिनल प्राइस 30,000 है और इसमें 5,000 सब्सिडी अपने गवर्नमेंट से मिल जाएगी, तो हमने 25,000 की प्राइस फिक्स कर रखी है, तो इसका इफेक्ट दिया हुआ है, ठीक है। अब हम मान के चलेंगे, एज्यूम करेंगे अगर स्पेसिफिक दिया नहीं दिया हुआ, अगर ऐसा दिया हुआ है कि मतलब सब्सिडी को कंसीडर नहीं किया और हमें सब्सिडी किसी मिल रही है सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट से मिल रही है, तब हम इस 25,000 में 5,000 लेस करते अगर इफेक्ट नहीं दिया होता, ठीक है। और डिस्काउंट है 2% ऑफर है और प्राइस मेंशन है वो अब एंड रिकॉर्डिंग दिन वो, ठीक है। तो 2% अपन डिस्काउंट दे देंगे इसमें, ठीक है। तो मतलब इसका आंसर क्या होगा, देखो इसका आंसर क्या होगा कि 25,000 मशीन की प्राइस है। अब इसमें क्या लिखा, since the subsidy receive from the state government same is not including the value supply in terms of section 15(2)(e), ठीक है। तो बता दिया मैंने आपको कि मतलब इसको ऐड करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसने ऑलरेडी लेस किया है और सेंट्रल गवर्नमेंट से मिल रही है, तो वैसे भी कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है। और third party inspection charges 5,000 है, वो तो ऐड होना ही है। और ऐसे फ्री चार्जेस है 2000, वो भी आपको पता ऐड होना है। और टोटल इसमें से और मतलब पच्चीस हज़ार टू परसेंट डिस्काउंट लेस होना क्योंकि Invoice में रिकॉर्ड वो भी है। तो मतलब आपका कन्फ्यूजन कहाँ पर होगा, सब्सिडी है, इसका कन्फ्यूजन यही है कि जैसे सब्सिडी अगर अपने को मिल रही है, ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें ये चेक करना होगा सब्सिडी है वो मतलब कि प्राइस से लेस होती है, ठीक है, क्योंकि मतलब कि वो प्राइस कम करते थे सब्सिडी मिलती है तब हमें, ठीक है, क्योंकि हमें गवर्नमेंट से फायदा हो जाता है, ठीक है, तो हम कस्टमर से कम चार्ज करेंगे फिर। तो हमें फर्स्ट ऑफ ऑल अगर वो subsidy central government state government से मिल रही है तो हम फर्स्ट तो यह एज्यूम करेंगे अगर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि सब्सिडी में से प्राइस का इफेक्ट दिया हुआ है, ठीक है, अगर हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी उसके रिगार्डिंग तो हम मानेंगे कि इफेक्ट दिया हुआ है और हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि सब्सिडी का इफेक्ट नहीं दिया हुआ तब हम उसका इफेक्ट देंगे, उसमें से मतलब कि क्या करेंगे जो ट्रांजेक्शन उसमें से लेस करेंगे। लेकिन अगर सब्सिडी हमें other than central state government से मिल रही है और हमें क्वेश्चन में नहीं दे रखा कि क्या मतलब कि उसका इफेक्ट दिया हुआ है या नहीं दिया हुआ उस प्राइस में, तब हम एज्यूम करेंगे कि उसका इफेक्ट दिया हुआ है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट केस में हमने इफेक्ट दिया हुआ माना था, तब हम दिया हुआ है तब हम क्या करेंगे उसको ऐड करके चलेंगे। और अगर हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि मतलब कि जो सब्सिडी हमें other than central state government से मिल रही है लेकिन उसका मतलब कि प्राइस में इफेक्ट नहीं दिया हुआ, तो प्राइस में जब इफेक्ट नहीं है उसका तब हम क्या करेंगे, कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब प्राइस में इफेक्ट नहीं है तो हमें क्या है प्राइस कम की नहीं, कम नहीं की तो हमें कोई ट्रीटमेंट नहीं करना, ठीक है, वैसी वैसी रहनी है प्राइस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Next question eleventh number question है कि मतलब कि price of the good exclude taxes and other charges mention serial number third five six, ठीक है, कि other charges mention in serial number third fifth six, ठीक है। तो one lakh rupees municipal taxes है, इसको क्या करेंगे हम, इसने बोला है excluding taxes and other charges, ठीक है, तो म्यूनिसिपल टैक्सेस है वो इसमें ऐड नहीं है, ठीक है। तो जो टैक्सेस छोड़ के और अदर चार्जेस जो भी मतलब कि थर्ड फिफ्थ और सिक्स में दी हुई, ठीक है। तो वन लेके उसमें म्यूनिसिपल टैक्सेस क्या है अपन ऐड करके चलेंगे, और type of taxes inspection charges third number का नहीं है तो इसको ऐड करके चलेंगे। Subsidy receive from the Shri Ram trust, ठीक है, तो मैंने क्या कहा था अगर इन्फॉर्मेशन नहीं है तो हम एज्यूम करेंगे सब्सिडी का इफेक्ट दिया हुआ है, और अगर इफेक्ट दिया हुआ है फिफ्टी थाउजेंड का तब हम क्या करेंगे इसको ऐड बैक करेंगे वन लाख रुपीज़ में, ठीक है। लेट फीस और डिलेट पेमेंट्स में वन वन थाउजेंड की GST इंक्लूड है, तो अपन क्या करेंगे into divide by one one eight into सौ, तो करके हम मतलब कि वन थाउजेंड है उसकी प्राइस निकालेंगे, ठीक है। और जो मतलब कि मतलब पेमेंट चार्जेस दिए हुए टू थाउजेंड के, तो इसको भी हम क्या करेंगे इंसिडेंटल इंसिडेंटल एक्सपेंस मान के हम इसको भी ऐड बैक करके चलेंगे, ठीक है। तो ये तो ईजी क्वेश्चन था कि क्या चीज़ ऐड होनी क्या चीज़ लेस होनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इसमें प्राइस ऑफ मशीनरी दी फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड और part fitted in the machinery at the premises of Gisa limited amount has been paid by the Gisa limited directly to the supplier, ठीक है। तो मतलब कि कोली लिमिटेड उसने मतलब कि Supply की थी गिसा लिमिटेड को, तो ठीक है, तो मतलब कि उसने डायरेक्टली पे की है सप्लायर को, जिसके लिए मतलब कि Kohli limited liable to pay the said amount, तो मतलब बताया था आपको जो इसको ट्वेंटी थाउजेंड ऐड करके चलेंगे, ठीक है। और ऐसी इंस्टॉलेशन टेस्टिंग चार्जेस है जो इंक्लूड प्राइस नहीं है तो अब ऐड कर देते हैं अगर नहीं है तो, और डिस्काउंट टू परसेंट प्राइस हो तो मशीनरी, तो इसको हम लेस करके चलेंगे। और मतलब Kohli limited provide additional discount one percent at the year end based on the additional purchase on the other machinery adjustment made at the end of the financial without any charge in individual transaction, ठीक है। तो मतलब कि पोस्ट Supply डिस्काउंट है, अगर वो मतलब कि क्या बोलते हैं उसको पोस्ट Supply डिस्काउंट अपन कब करके चलते हैं, जब अगर वो मान इन रिलेशन Supply हो और उसको डायरेक्ट लिंक कर पा रहे हैं एग्रीमेंट भी अपने पास, तब करते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है कि मतलब कि इन रिलेशन Supply है ही नहीं, क्योंकि उसकी प्राइस तो चेंज होनी नहीं, वो तो वैसी वैसी रहनी है, अपने को उससे अगेंस्ट उसको अदर मशीन परचेज करनी होगी, उस पर अपने को डिस्काउंट मिलेगा, तो मतलब ठीक है उसके अगेंस्ट डिस्काउंट मिलेगा उस नेक्स्ट मशीन के ऊपर, तो उस नेक्स्ट मशीनरी प्राइस ले लो, उसके ऊपर डिस्काउंट मिल रहा है हमें, मतलब कि जो ओरिजिनल मशीनरी उससे अपने कोई मतलब नहीं, तो मतलब कि एडिशनल डिस्काउंट का अपन कोई ट्रीटमेंट नहीं करके चलेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी अपना कंप्लीट हुआ। तो यहाँ पर हमने एग्जाम्पल कंप्लीट कर लिया, ये चैप्टर कंप्लीट कर लिया, ठीक है, ओके।